तो यहाँ पे हम सिक्स सोलह minus five equal to eleven हो जाएगा, ठीक है। तो ये ग्यारह से कट जाएगा, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन फाइव हो जाएगा। और हम इसको चेक कर सकते हैं, इसको ग्यारह से हम भाग देंगे तो ग्यारह पच्चीस पचपन, पचपन हो जाएगा, साठ में से पचपन गई फाइव हो जाएगा, फोर उतार आएगा तो चौवन हो गया, फिर ग्यारह चौक चौवालीस, ठीक है, यहाँ पे दस आ जाएगा, पाँच उतर आ जाएगा, ग्यारह नौ या निन्यानवे, ग्यारह दस में एक सौ दस हो जाए तो ग्यारह नौ आ जाएगा, निन्यानवे हो जाएगा, निन्यानवे इसमें से कटेगा तो कितना हो जाएगा, नौ छः पंद्रह छः हो जाएगा, और छः ग्यारह छक्का छाछठ, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा इसका मतलब हमने जो ऑप्शन लगाया है फाइव वो हमारा सही है, ठीक है। इस हिसाब से हम यहाँ पे कर लेंगे, ओके। फिर आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, थ्री की पावर नाइन्टी नाइन है माइनस थ्री की पावर फिफ्टी के इकाई अंक का स्थान क्या होगा, ठीक है। इकाई अंक कैसे निकालेंगे इसका, तो इसको हम निकालने के लिए पहले तो जानिए आप कि थ्री के पावर वन कितना होता है, तो थ्री का पावर वन होता है थ्री, ठीक है। उसके बाद टू कितना होगा, नाइन होगा, फिर नाइन का थ्री से मल्टीप्लाई करो सेवन हो जाएगा, नौ त्रिक सत्ताईस और सत्ताईस तिहाई इक्यासी, ठीक है, इक्यासी, फिर एक तिहाई तीन, मतलब फिर ये आपका तीन फिर रिपीट होने लगेगा, ऐसे ही आपका, ठीक है। अब इसमें आपका देख रहे हो कि चार बार में इसको फिर रिपीटिशन होता है, तो इसका जो पावर है उसको हम क्या करेंगे, उसको हम नाइन की नाइन्टी नाइन को चार से डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, इसको भाग करिए तो चार कम चार, चार दूनी आठ, एक उन्नीस, चार चौक सोलह, ठीक है, चार चौक सोलह, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा थ्री हो जाएगा। तो यहाँ पे हम इसको क्या लिख सकते हैं, थ्री की पावर नाइन्टी नाइन है, ठीक है, तो इसका इकाई अंक फिर रिपीटेशन होने लगता है, तो इसका मतलब कि हम, हम थ्री की पावर थ्री कर दें, ठीक है, थ्री की पावर थ्री कर दें, तो थ्री की पावर थ्री क्या हो जाएगा, तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, ठीक है। और थ्री की पावर फिफ्टी है, थ्री की पावर फिफ्टी, तो थ्री की पावर फिफ्टी के लिए हम यहाँ पे निकाल लेते हैं, थ्री की पावर फिफ्टी, तो फिफ्टी को हम क्या करेंगे, चार से डिवाइड कर देंगे, तो चार से इसको डिवाइड करेंगे, चार एक कम चार हो जाएगा, ठीक है, एक बचेगा दस हो जाएगा, चार दूनी आठ, तो कितना बचेगा यहाँ पे जीरो हो जाएगा, ठीक है, मतलब दो बचेगा, ठीक है। तो ये दो पावर हमारा यहाँ पे जो है फिफ्टी, तो यहाँ पे हम निकाल लेते हैं। थ्री की पावर फिफ्टी, थ्री की पावर फिफ्टी बराबर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा थ्री की पावर, इसको हम टू भी लिख सकते हैं वो इकाई अंक के लिए, ठीक है, क्योंकि उसके बाद रिपीटिशन होता है, तो थ्री तीन त्रिक का नौ हो जाएगा। तो यहाँ पे हम इसको अब देखिए क्या लिखते हैं, थ्री की पावर निन्यानवे माइनस थ्री की पावर फिफ्टी है, तो इसको हम लिख सकते हैं सत्ताईस माइनस नौ, तो नौ में से सत्ताईस जाएगा कितना हो जाएगा इकाई अंक, तो ये नाइन सेवन, सत्ताईस में से नौ गया कितना होगा, नौ आठ सत्रह, अट्ठारह होगा, तो इसका इकाई अंक ये हो जाएगा, मतलब आपका ऑप्शन डी सही होगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपको नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, यदि तीन इकतीस एक्स फाइव ये दिया है संख्या, नौ का अपवर्त्य है, जहाँ x एक अंक है, तो x क्या है यहाँ पे एक अंक है, तब x का मान क्या होगा, नौ मतलब नौ का ये गुणज है, ठीक है। तो अब इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसमें हम देखेंगे ये, ठीक है, तो इसको हम तीनों जोड़ लेते हैं, तो तीन और एक चार हो जाएगा, चार और पाँच चार नौ हो जाएगा, तो नौ में फिर नौ जुड़ेगा तभी अट्ठारह होगा, इसलिए हमें x का वैल्यू क्या रखनी पड़ेगी, नौ रखेंगे तो ये हमारा कट जाएगा, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी नाइन हो जाएगी, ठीक है। और सब जोड़ेंगे तो आपका वो नहीं आएगा, इसलिए आपका नाइन क्यों, अब इसमें जोड़ लीजिए three plus one plus x plus five जो होगा, जी जो ये संख्या आएगी वो हमारा नौ से डिवाइड होना चाहिए, तो हम यहाँ पे तीन एक चार और पाँच चार नौ, तो x प्लस नाइन कर देंगे। ये हमारा डिवाइड होने के लिए यदि हम मान लीजिए ऑप्शन एक रखेंगे तो नौ एक दस हो जाएगा, ये आपका नौ से कटेगा नहीं, तो हमको नौ से डिविजिबिलिटी चाहिए, ठीक है। तो नौ से डिविजिबिलिटी के लिए आपको यहाँ पे नौ जोड़ देंगे, तो नाइन प्लस नाइन बराबर क्या हो जाएगा एटीन, जो कि ये नौ से कट जाएगा, इसलिए ये हमारा डिविजिबिलिटी हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आता है निम्नलिखित में से कौन सबसे बड़ी संख्या है। अब इसमें सबसे बड़ी संख्या के लिए हमारे पास देखिए थ्री और टू एक का डिफरेंस है, चार और तीन, तीन और एक चार में एक का डिफरेंस है, पाँच और छः, पाँच और छः में कितने का डिफरेंस है, एक का डिफरेंस है, और नाइन और सेवन इसमें टू का डिफरेंस है, ठीक है। तो इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी इन तीनों में, इन तीनों में तो सबसे बड़ी संख्या यही होगी सी, और डी में आपका देखा जाए तो यदि इसमें भी एक का डिफरेंस होता तो हम सबसे बड़ी संख्या ये लगा सकते थे। अब हम इसमें तीनों में चाहे तो नहीं भी चेक करें, लेकिन आपको मैं इस मतलब शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूँ, ठीक है। चाहिए तो आप इसका डिविजिबिलिटी करके देख सकते हैं। तो यहाँ पे मान लीजिए हम छः को पाँच से भाग करेंगे तो ज़ीरो पॉइंट आ जाएगा, ये पचास हो जाएगा, छः अठे अड़तालीस, छः अठे अड़तालीस, छः नौ चौवन, तो छः अठे अड़तालीस पॉइंट एट आ गया। यहाँ पे देखते हैं पॉइंट लगा देते हैं, लेकिन पॉइंट क्या ये वन पॉइंट हो जाएगा ना, क्यों? क्योंकि सात है, नाइन पाँच सेवन है, तो ये सेवन वन सेवन है ना, तो उसे सात से भाग करेंगे तो इसमें एक बार में जाएगा तो वन पॉइंट आ जाएगा, वन पॉइंट तो टू बचेगा, टू मतलब जीरो हो जाएगा, सात चौ सात त्रिक चौदह, सात उन्नीस चौदह, तो वन पॉइंट टू के समथिंग आएगा, इसलिए ये सबसे बड़ी संख्या आपकी हो जाएगी। इसका भी निकाल सकते हो, यहाँ पे देख लेते हैं सबका। तो इसका ये हो गया, तो इसमें आपका पॉइंट लग जाएगा तीन एक कम तीन, वन पॉइंट तीन से भाग करेंगे तीन एकम तीन, अच्छा हाँ तीन एकम तीन हो जाएगा और पॉइंट लग जाएगा तो तीन चौक बारह, तीन त्रिका नौ, तो यहाँ पे तो वन पॉइंट थ्री आ गया। इसका करके अच्छा देख लेते हैं तो वन पॉइंट और दो पंचे दस, वन पॉइंट फाइव आ रहा है इसमें, वन पॉइंट फाइव आ रहा है सबका। यदि हम दशमलव में इसको तोड़ना ही पड़ेगा, दशमलव में निकालते हैं तो इसका आ जाएगा हमारा दो एकम दो हो जाएगा, पॉइंट वन बजेगा, जीरो बढ़ाएंगे, दो पंचे दस, वन पॉइंट फाइव आ रहा है। तो इसलिए ये सबसे बड़ी संख्या ये हो जाएगी, ये नहीं होगी, ठीक है। तो ये हमारा नहीं होगा, सबसे बड़ी संख्या हमारी क्या आएगी, थ्री बाई टू होती है, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसमें हर जो है अंश से क्या है, बड़ा है, छोटा है, ठीक है। जब यहाँ पे नीचे उल्टा होता, अंश से अंश छोटा होता, ठीक है, और हर बड़ा होता, तब उस कंडीशन में क्या होता है कि एक का डिफरेंस होता है तो उसमें से जो बड़ी संख्या होती है वही माना जाता है सबसे बड़ी संख्या, ठीक है। इस कंडीशन में जो उल्टा है ना इसमें, तो इसमें सबसे छोटी वाली सबसे बड़ी मानी जाती है, तो इन तीनों में सबसे बड़ी ये हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे ये होता है शॉर्ट ट्रिक होता है इसको, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, तीन की क्रमागत गुणज संख्याओं का योग निन्यानवे है, तो ये गुणज होगा, क्या होगा? अब तीनों का योग होगा निन्यानवे, तो इसमें हम ऑप्शन से भी देख सकते हैं, ठीक है। ऑप्शन से कैसे देखेंगे, अब देख लेते हैं इसमें कि तीनों को जोड़ के देख लेते हैं, तो चार तीन सात सात दो नौ और चार तीन सात दो नौ, तो ये आपका निन्यानवे हो गया। और तीन से एक कट रहा है, देख लो, तीन अट्ठे चौबीस, ग्यारह तीन तैंतीस, लेकिन इसमें क्या है क्रमागत, तो ये क्रमागत नहीं है, कट तो रहा है, जोड़ तो है, लेकिन ये क्रमगत नहीं है। यहाँ पे देखो तीस तीन तैंतीस तीन छत्तीस, यहाँ पे आपका क्रमागत है। इसका योग देखते हैं, छः तीन नौ हो गया, तीन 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 नौ, ये भी है। यहाँ पे क्रमागत नहीं, ये तीन से कटेगा नहीं, तो ये तो बिल्कुल हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा, ठीक है।
अब इसको निकालने का दूसरा भी तरीका है, कैसे निकालेंगे इसको हम देखते हैं। यहाँ पे इसमें मान लेते हैं क्रमागत, तो क्रमगत में मान लीजिए हम पहली संख्या मान लेते हैं x हो गया, दूसरी संख्या हम क्या करेंगे x प्लस थ्री हो गया, ठीक है, और तीसरी क्रमागत इसी के आगे तो यहाँ पे x प्लस सिक्स हो जाएगा। यदि हम तीनों को योग कर दें, यही तो कह रहा है, तीनों का योग हमें कितने के बराबर आएगा 99 के, तो यहाँ पे तीन एक्स हो जाएगा, थ्री एक्स बराबर क्या हो जाएगा हमारा निन्यानवे है, तो निन्यानवे और माइनस छः तीन नौ, तो ये हमारा नौ है तो तीस कट जाएगा तो ये हो जाएगा नाइन्टी, तो x बराबर क्या होगा नब्बे बटे तीन बराबर तीस, ठीक है। तो हमारी पहली संख्या क्या हो जाएगी तीस हो जाएगी, दूसरी संख्या x प्लस थ्री है तो तीस प्लस थ्री हो जाएगी तैंतीस हो जाएगी, फिर तीसरी संख्या हमारी क्रमागत क्या है तीस प्लस सिक्स बराबर छत्तीस हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम ऐसे निकाल सकते हैं इसको, ठीक है। आइए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। वह छोटी से छोटी संख्या जिससे दो सौ उनहत्तर में जोड़ने पर पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त हो, पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त हो वह है, तो क्या है कैसे है ये देखना है। मतलब इसमें क्या कह रहा है जोड़ने पर, जोड़ने की बात कर रहा है। यदि आपको वर्ग याद है तो इसको हम मुंहजबानी भी लगा सकते हैं। कैसे, देखिए पंद्रह का स्क्वायर क्या होता है, पंद्रह का स्क्वायर होता है दो सौ पच्चीस और सोलह का स्क्वायर कितना होता है दो सौ छप्पन। तो यहाँ पे सोलह का हम स्क्वायर कर देंगे, सोलह सोलह हम दो सौ छप्पन होता है, ठीक है, ठीक दो सौ छप्पन हो गया। फिर आपका आता है सत्रह, यहाँ पे आपका ये सत्रह होगा, ठीक है, यहाँ ऑप्शन गलत है, यहाँ पे आपका सत्रह हो जाएगा, ठीक है। अब दो सौ छप्पन में हम कितना जोड़े, दो सौ उनहत्तर है, ठीक है, तो हम सत्रह का स्क्वायर क्या होता है हमारा, सत्रह का स्क्वायर सत्रह सत्रह हम दो सौ नवासी होता है, दो सौ नवासी। अब हम देखते हैं दो सौ नवासी है हमारा और दो सौ छप्पन है, तो दो सौ छप दो सौ उनहत्तर, तो पूर्ण संख्या वर्ग प्राप्त हो जोड़ने पर, तो देखते हैं क्या है, दो सौ उनहत्तर है मान लीजिए, तो दो सौ उनहत्तर इसमें से हम घटाते हैं तो ये जीरो हो जाएगा, एट में से सिक्स गई टू हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या आ जाएगा, ट्वेंटी आ जाएगा। क्या जोड़ने पर पूर्ण संख्या, तो हमारे सत्रह का वर्ग होगा, ठीक है, तभी हम इसमें क्या जोड़ने पर, यदि घटाने की बात कहता तो इसमें हम कितना घटा दें कि दो सौ छप्पन आ जाए, तो हम दो सौ छप्पन मतलब इसमें से दो सौ छप्पन घटाते तो दो कितना आएगा, देखो देख लेते हैं, दो सौ उनहत्तर माइनस करेंगे दो सौ छप्पन, ठीक है, तो नौ में से छः गया तीन और छः में से एक पाँच एक तेरह। तो यहाँ पे हम यदि यही क्वेश्चन आपको उल्टा करके पूछे था, वह छोटी से छोटी संख्या जिसे दो सौ उनहत्तर में घटाने पर, घटाने की बात करता तो पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त हो, तो हमें पूर्ण संख्या तेरह हो जाता और हमें सोलह का वर्ग प्राप्त हो जाता। ठीक है, यहाँ पे हमें सोलह का वर्ग प्राप्त हो जाता। अब आते हैं दूसरे क्वेश्चन पे। यदि five four seven point five two seven upon zero point zero zero eight two है इक्वल टू एक्स, ये यदि ये एक्स के बराबर है तो इसकी वैल्यू का मान होगा क्या होगा, ये हमें बताना है। ठीक है, तो यहाँ पे हम देखते हैं फाइव फोर सेवन पॉइंट है five two seven upon zero point zero zero eight two है। ठीक है, यहाँ पे ये हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसमें से ये हटाएंगे और हम ये हटाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, चार अंक पे जीरो है। ठीक है, चार अंक पे जीरो है, तो यहाँ पे हम जब करेंगे हटाएंगे तो तीन है, तो यहाँ पे तीन होता तो यहाँ पे एट पॉइंट टू हो जाएगा। ठीक है, लेकिन तो यहाँ पे एट पॉइंट टू हो जाएगा, तो इसको हम तीन तो तीन से हो जाएगा, तो एक हमें पर एक्स्ट्रा बच रहा है, तो हम इसको लिख सकते हैं ऐसे भी five four seven five two seven upon, अच्छा इसको डायरेक्ट हम एट्टी टू कर दे रहे हैं और इस पॉइंट को हम यदि एक हज़ार से कर दें, ठीक है, और यहाँ पे चार जीरो है तो यहाँ पे हम चार जीरो कर दे रहे हैं। अब समझ में आ गया होगा आपको। तो इसको इसको ऐसे काट सकते हैं। ठीक है, तीन जीरो ऊपर से तीन जीरो इसमें, तो और इसकी वैल्यू हमारी है क्या, पूरा ये x के बराबर है। ठीक है, तो x के बराबर हो जाएगा हमारा, ये पूरा हो जाएगा, तो हमारा हो जाएगा क्या, ये आ गया x by ten, x by ten की वैल्यू हमें क्या मिल जाएगी, ठीक है, x बाई टेन हो जाएगा हमारा आंसर इसका, x बाई टेन हो जाएगा, तो x बाई टेन आपका ये हो गया। ठीक है, अब यहाँ पे देखते हैं zero point one two five की पावर टू अपॉन थ्री का मान होगा, तो इसमें क्या होगा ये देखते हैं। तो ज़ीरो पॉइंट, ये किसका स्क्वायर क्यूब है, ये आपका फाइव का क्यूब है, तो ज़ीरो पॉइंट फाइव की पावर थ्री, ठीक है, और इसको पूरे बड़े ब्रैकेट में कर देते हैं और ये दो बटे तीन हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपका तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे बचेगा क्या, जीरो पॉइंट फाइव की पावर टू, जिसकी वैल्यू क्या होगी जीरो पॉइंट टू फाइव। तो यहाँ पे ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा, यहाँ पे ऑप्शन।
अब यहाँ पे रीजनिंग का है क्वेश्चन, आप इसको देखिए, रीजनिंग का क्वेश्चन है, ठीक है। निम्नांकित पैटर्न का अध्ययन कीजिए। वन क्रॉस वन मतलब एक को एक से गुणा करते हैं तो एक आता है, फिर ग्यारह को ग्यारह से गुणा करते हैं तो हमारा क्या जाएगा वन टू वन। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक दो दो बार है ना, तो डबल वन है तो वन टू करके उल्टा कर दिया गया। तीन बार है यहाँ पे, तो यहाँ पे पहले सीरियल में वन टू थ्री, फिर उसका उल्ट इधर से करोगे तो वन टू थ्री, ठीक है, ऐसे कर लेते हैं। यहाँ पे क्या है एक दो तीन चार पाँच, तो यहाँ पे पाँच, एक सीरियल क्रम में भी पाँच होना चाहिए, उधर से भी गिनने पे पाँच होना चाहिए। जैसे one two three four five, ये फाइव हो गया, one two three four five, बस फाइव कॉमन होना चाहिए इसमें। जैसे थ्री इसमें कॉमन है, इसमें टू कॉमन है, यहाँ पे थ्री कॉमन है, वैसे यहाँ पे ये फाइव कॉमन है, ठीक है। और सब में देख लेते हैं, ये ऑप्शन हमारा राइट हो गया। चेक कर लेते हैं हम और भी option, one two three four five, ये इधर तक तो सही है, लेकिन इधर क्या होता है वन टू थ्री गायब किया है, तो ये हमारा ऑप्शन गलत हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं क्या है, वन टू थ्री फोर फाइव, यहाँ पे वन टू थ्री गए, इधर उल्टा कर दिया है, तो ये भी हमारा गलत हो जाएगा। यहाँ पे क्या आता है वन टू थ्री फोर फाइव है ही नहीं, तो ये भी गलत हो जाएगा हमारा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन ए सही होगा। अब यहाँ पे क्वेश्चन है कि गणित की प्रकृति है, तो गणित की प्रकृति क्या होती है? सजावटी, तार्किक, कठिनता या सामान्य। ये क्वेश्चन आ जाए तो आप इस पे क्या लगाओगे? तार्किक। क्यों? क्योंकि ये तार्किक प्रकृति की होती है गणित, ठीक है, इसको कहेंगे तार्किक प्रकृति की। मैथ कैसी है? तार्किक प्रकृति की है। अब क्या कह रहा है, किन्हीं दो परिमेय संख्याओं के बीच, ऑप्शन दिया है कोई परिमेय संख्या नहीं होती, केवल एक परिमेय संख्या होती है, अनंत परिमेय संख्याएँ होती हैं, केवल एक परिमेय और कोई अपरिमेय संख्या नहीं होती। तो इसमें हम क्या कहेंगे, किन्हीं दो परिमेय संख्याओं के बीच अनंत परिमेय संख्याएँ होती हैं, ठीक है। तो ये हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अब हम क्या कहते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि संख्या, ये संख्या है छह से पूर्णतः विभाज्य है तो ए, ए यहाँ पे है, ठीक है, तो ए की वैल्यू क्या होगी, यहाँ पे ये ए है, ठीक है, ये ए है, तो ए की वैल्यू क्या होगी, ए के स्थान पर सबसे बड़ा अंक होगा तो क्या होगा ये देखना है हमें। तो पहले तो हमें देखना पड़ेगा इसको क्या, कि तीन से विभाजित, क्यों? क्योंकि छह से है, देखो पहले तो आपको दिमाग में होना चाहिए छह से है तो इसमें सम संख्या ही आएगी, विषम तो आएगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि छह के पहाड़ा में आप देखोगे तो सम ही आएगा, विषम आएगा नहीं। क्यों? छह का छह, छह दूनी बारह, छह त्रिक अट्ठारह, छह चौक चौबीस, सब में क्या आ रहा है, लास्ट अंक क्या है, सम है। तो यहाँ पे विषम वाला आप तो बिल्कुल इसको काट दीजिए, दो संख्या बिल्कुल काट दीजिए, ये तो होगा ही नहीं।
दो बचे, यहाँ पे छह बचा और आठ बचा। अब इसमें क्या होगा, छह और आठ में, क्यों? क्योंकि इसमें देखो नंबर एक, छह की विभाज्यता की जो शर्त होती है उसमें क्या होता है कि दो और तीन से कटने वाली संख्या छह से डिवाइड होगी, जो दो से के पहाड़े से भी कट जाए और तीन के पहाड़े से भी कट जाए। अब तीन की विभाज्यता की शर्त क्या होती है उसमें आइए देखते हैं। तो इसमें सारी संख्याओं को आप ऐड कर लीजिए, ठीक है, सारी संख्याओं को आप यहाँ पे ऐड कर लीजिए। तो सारी संख्याओं को ऐड करते हैं, छः प्लस दो प्लस पाँच plus three plus two plus nine plus one plus five और प्लस ए है, तो ए की जगह पे क्या आएगा वो अभी हम बाद में देख लेते हैं। तो छः दो आठ, आठ पाँच तेरह, तेरह तीन सोलह, सोलह दो अट्ठारह, अट्ठारह आठ, अट्ठारह और नौ, नौ आठ सत्रह, सत्ताईस, एक अट्ठाईस, अट्ठाईस और पाँच तैंतीस। तो यहाँ पे क्या हो गया हमारा तैंतीस प्लस ए आ गया। अब दो तीन के पहाड़े से तैंतीस तो कट जाएगा, लेकिन मान लीजिए इसमें हम छः जोड़ दें तो तैंतीस और छः उनतालीस हो जाएगा, ठीक है। तो उनतालीस भी कट रहा है हमारा, किससे, तीन से कट रहा है, ठीक है। अब तैंतीस प्लस ए की जगह पे यदि हम छः रखते हैं तो ये आ जाएगा हमारा उनतालीस, जो कि हमारा ये तीन से डिवाइड हो रहा है, ठीक है। और आठ रखते हैं तो तैंतीस और आठ, आठ ऐड कर देते हैं यहाँ पे, तो क्या हो जाएगा आठ तीन ग्यारह इकतालीस हो जाएगा, जो जो कि हमारा ये नहीं कटेगा, तीन के पहाड़ में इकतालीस नहीं आएगा, ठीक है। तो ये हमारा इकतालीस वाला गलत हो जाएगा, हमारा ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें क्या कह रहा है, प्रथम पांच धन रूढ़ रूढ़ अभाज्य संख्याओं का योग क्या होगा। अब इसको क्या मतलब रूढ़ अभाज्य पांच ही कह रहा है, तो इसमें पांच रूढ़ अभाज्य संख्या क्या होगा, पहले तो दो होता है, पहले दो रूढ़ धन उनका योग देखना है तो दो होगा पहली, दूसरी क्या होगा तीन जो किसी से नहीं कटती है, फिर पांच होगा किसी से नहीं कटती है, पांच के बाद सात किसी से नहीं कटती है, फिर सात के बाद आठ भी कट जाती है, नौ भी कट जाती है, दस भी कट जाती है, ग्यारह किसी से नहीं कटती। इसको हम ऐड कर लेते हैं तो सात तीन दस और दस, दस पाँच पंद्रह और सोलह सत्रह एक अट्ठारह और दस अट्ठाईस, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे अट्ठाईस is a right answer हो जाएगा। अब इसमें क्या कहते हैं, दो सह अभाज्य संख्याओं का महत्तम समापवर्तक होगा। आप पढ़े होंगे यदि, ठीक है, कि सह अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या क्या होता है, अभाज्य संख्या जो किसी से न कटे, तो वो जब किसी से नहीं कटेगा तो एक से कटेगा और खुद की संख्या से कटेगा, तो उसका जो महत्तम समापवर्तक होगा वो क्या होगा, एक होगा। क्यों? क्योंकि अभाज्य संख्या जो किसी से नहीं कटेगा वो एक से कटेगा, तो उसकी क्या होगा, महत्तम समापवर्तक वन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका सदैव वन होगा यहाँ पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रह सौ पंद्रह दशमलव टू सेवन वन में सात के स्थानीय मानों का अंतर है, तो इसमें सात के स्थानीय मानों का अंतर क्या होगा ये देखना है हमें। तो सात के स्थानीय मानों का अंतर यहाँ पे ये सात क्या होगा, सात सौ। तो पहले यहाँ पे सात का स्थानीय मान का, सात के स्थानीय मानों का अंतर पूछ रहा है, अंतर, तो यहाँ पे सात सौ हो जाएगा, सात सौ, और दूसरे वाले का हो जाएगा पॉइंट टेन, पॉइंट टेन, यहाँ पे क्या हो जाएगा सात सौ हो गया, और दूसरे वाले का मानों का अंतर पूछ रहा है जीरो सेवन। तो इसको हम क्या करेंगे, सात के स्थानीय मानों का अंतर, तो यहाँ पे जीरो कर देंगे, तो यहाँ पे हमारा घटेगा, तो दस में से सात गया तीन हो जाएगा, यहाँ बचेगा नौ, तो यहाँ नौ हो जाएगा, पॉइंट हो जाएगा, यहाँ नौ हो जाएगा, यहाँ नौ हो जाएगा, यहाँ सिक्स हो जाएगा। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, सात के स्थानीय मानों का अंतर जो आएगा हमारा ऑप्शन डी सही होगा। ठीक है, जिसको नहीं समझ में आ रहा है वो कमेंट बॉक्स में कहेगा तो मैं दोबारा उसको समझा दूंगा। ठीक है, या हमारे Telegram chanal जो रहेगा उस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया रहेगा, उस पर आप पूछ सकते हो। ठीक है, कि आपको जो क्वेश्चन नहीं समझ में आया उसका आप स्क्रीनशॉट भेज दीजिएगा, मैं बता दूंगा। अब क्या है, यदि संख्या इतना x लिखा हुआ है तीन से विभाज्य है तो x के स्थान पर सबसे बड़ा अंक। अब तीन की विभाज्यता की शर्त आप जानते ही हो, तीनों सबको जोड़ दो, five plus one plus three plus two plus four plus one plus six और प्लस एक्स कर देते हैं, तो पाँच एक छः, छः तीन नौ, नौ दो ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह, एक सोलह, छः बाईस, बाईस आ गया, बाईस और प्लस एक्स। तो इसमें कौन सी बड़ी संख्या जोड़ी जाए जो हमें, तो नौ पहले जोड़ते हैं, इसमें नौ तीन क्या हो जाएगा इकतीस, तो इकतीस हमारा तीन से नहीं कटेगा। फिर जोड़ते हैं आठ, बाईस और आठ तीस, तो हमारा आठ क्या होगा बड़ी संख्या। यदि हम इसमें बाईस और प्लस एट करते हैं तो ये थ्री थर्टी आ जाएगा, जो कि डिविजिबिलिटी है, तो इसलिए हमारा option A is a right answer हो जाएगा और आगे हमें चेक करने की जरूरत नहीं होगी।
आगे हमारा जो क्वेश्चन है, किन्हीं दो प्राकृतिक संख्याओं का योग 48 है तो उक्त संख्याओं का अनुपात कदापि नहीं होगा। क्या नहीं होगा ये पूछ रहा है। यदि 48 है, ठीक है, मान लीजिए यदि किन्हीं दो प्राकृतिक संख्याओं का योग 48 है तो उक्त संख्याओं का अनुपात कदापि नहीं होगा। कौन सा नहीं होगा, तो इनको तीनों को जोड़ देते हैं सबको। पहले वाले को जोड़ते हैं तो पाँच तीन आठ, दूसरे वाले को जोड़ते हैं सात पाँच बारह, तीसरे वाले को जोड़ते हैं तो छः दो आठ, तीसरे वाले को जोड़ते हैं तो पाँच दो सात। अब देखिए आठ से अड़तालीस कटेगा कि नहीं कटेगा ये देख लेना है आपको। आठ छंग अड़तालीस छह बार में कट जाएगा, बारह चौक अड़तालीस कट जाएगा, फिर ये आठ छंग अड़तालीस कट जाएगा। तो मतलब ये तीनों क्या होगा, ये अनुपात जो है उनका दो प्राकृतिक संख्याओं का योग अड़तालीस है, तो उक्त संख्याओं का अनुपात कदापि नहीं होगा, तो ये वाला नहीं होगा। क्यों? क्योंकि सात से अड़तालीस डिविजिबिलिटी नहीं है, इसलिए यहाँ पे option D is a right answer यहाँ पे होगा। ठीक है, अब क्या है, चार अंकों वाली बृहत्तम तथा न्यूनतम संख्याओं का योगफल क्या होगा। अब इसको निकालने के लिए पहले आपको चार अंकों की वाली बृहत्तम संख्या, तो चार अंकों की बृहत्तम संख्या क्या होगी, ट्रिपल नाइन, और चार तथा न्यूनतम संख्याओं का योगफल, तो न्यूनतम संख्या क्या होती है, सबसे न्यूनतम संख्या होती है आपका ये, और कहता है इसका योगफल, तो इसका योग करोगे तो क्या हो जाएगा, नाइन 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 और नाइन वन टेन, तो हमारा क्या आ जाएगा आंसर यहाँ पे टेन ट्रिपल नाइन। ठीक है, ओके। आगे देखते हैं हमारा जो क्वेश्चन है, मान लीजिए minus two minus three minus four minus five minus six है, तो इसका आंसर क्या आएगा। इसका आंसर देखते हैं। तो पहले तो हमें देखना है कि माइनस आएगा कि प्लस आएगा, तो माइनस माइनस का गुणा प्लस, माइनस माइनस का गुणा प्लस, फिर एक सिंगल माइनस, तो हमारा आंसर जो आएगा वो माइनस में आएगा। मतलब ये ऑप्शन और ये ऑप्शन हमारा बिल्कुल नहीं होगा, दो ऑप्शन में से हमारा होगा। अब इसको हम लोग देख लेते हैं, तो तीन दूनी छः, छः चौक चौबीस, ठीक है, चौबीस हो गया, और इंटू छः पंचे तीस, ठीक। अब इसको इसको मल्टीप्लाई कर दो, तो तीन चौको बारह के दो हासिल बचा एक, तीन दूनी छः एक सात, तो सात सौ बीस आ गया और माइनस हो जाएगा। ठीक है, तो हमारा ऑप्शन ये सही हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, अब यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संक्रिया नाइन प्लस सेवन भागे चार गुणे पाँच, तो इसको हमको बी बॉड बॉडमॉस के ऑप्शन से करना है। तो हम पहले इसमें ब्रैकेट वाले को सॉल्व करेंगे। तो नौ प्लस सात कितना हो जाएगा, नौ सात सोलह भागे चार, मतलब इसको बटे चार कर सकते हैं, गुणे पाँच ऐसे भी लिख सकते हैं ना। तो हमारा ये चार से चार कैंसिल हो जाएगा, बचा चार गुणे पाँच, ठीक है, इसको हम चार करते हैं, ठीक है, चार गुणे पाँच बराबर क्या हो जाएगा, बीस, तो हमारा आंसर बीस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, चार सौ छियानवे योग तीन सौ अट्ठारह का निकटतम सैकड़ा मान क्या होगा। तो हम इसको जोड़ लेते हैं पहले, चार सौ छियानवे और तीन सौ अट्ठारह निकटतम सैकड़ा मान, ये आप देखिएगा सैकड़ा मान पूछ रहा है, निकटतम सैकड़ा मान, इसमें कुछ और नहीं पूछना है, सैकड़े मान के बराबर बताना है। तो आठ और छः चौदह का चार हासिल बचा एक, नौ एक दस एक ग्यारह एक, चार तीन सात एक आठ। तो ऑप्शन आप देखोगे तो तुरंत आठ सौ चौदह मार दोगे, लेकिन नहीं, इसमें क्या कह रहा है सैकड़ा मान, तो सैकड़ा मान मतलब हमें आठ सौ के नजदीक वाला लेना है, मतलब हम ऑप्शन बी लगाएंगे, ठीक है, यहाँ पे ओके। अब हम क्या करते हैं, बिना कोई शेषफल के निम्न में से कौन सी संख्या इतना को विभाजित करेगी, समझे कि नहीं क्या कह रहा है, बिना कोई शेषफल के, तो जिसका कोई शेषफल नहीं आना चाहिए, पूरा पूरा कट जाए, तो वो क्या होगा। तो हम पहले क्या करेंगे, नाइन थ्री सिक्स और वन, इसमें हम इसको इसको जोड़ देंगे तो नौ छः पंद्रह और माइनस करेंगे और तीन और एक चार कर देंगे तो ये हमारा ग्यारह आ जाएगा, जो कि ये ग्यारह से डिविजिबिलिटी होती है। तो ग्यारह की डिविजिबिलिटी का हमने टेस्ट किया और ये हमें सही से मिल गया कि ये ग्यारह क्या होगा हमारा सही होगा। डिवीजन ग्यारह से हम इसको पूरा पूरा भाग करेंगे। आइए हम चेक भी कर लेते हैं। तिरानवे इकसठ को हम ग्यारह से डिवाइड करते हैं तो ग्यारह अट्ठे अट्ठासी काट देते हैं तो आठ पाँच तेरह, फिफ्टी सिक्स हो गया। ये ग्यारह पचे पचपन, पचपन हो गया। यहाँ पे क्या बचेगा तो पचपन और छप्पन तो एक बचेगा, तो ये ग्यारह एक कम ग्यारह, तो हमारा क्या होगा आंसर ग्यारह। हमने टेस्ट भी कर लिया है कि ये हमें सही लगा, ठीक है। तो दोस्तों यदि ये हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आपको ऐसे ही मैं पढ़ाऊंगा और भी कई वीडियो लेके आऊंगा टीईटी से संबंधित। ये टीईटी में दो हज़ार ग्यारह से लेके दो हज़ार सत्रह तक के क्वेश्चन आपको मैं करवा दिया हूं, इसलिए प्लीज़ आपसे अनुरोध है कि मेरा ये चैनल आप सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए। Thank you for watching my video, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।